नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में रहस्यमयी गुफा के बारे में। आपने रहस्यमयी खजानों के बारे में खूब कहानियां सुनी होगी और टीवी पर देखी भी होगी। आज हम आपको बिहार में एक ऐसे ही रहस्यमयी गुफा के बारे में बताने वाले हैं। यह गुफा बिहार के राजगीर में स्थित है। इस गुफा के बारे में कहा जाता है कि इस गुफा में सोना चांदी की अकूत संपत्ति इसके अंदर छिपी हुई है, लेकिन आज तक इसे किसी की पहुंच इस गुफा तक नहीं हो सकी है। आइए अब जानते हैं इस गुफा के बारे में। यह गुफा मानव निर्मित है। यहाँ दो गुफा है और दोनों ही गुफाएं मानव द्वारा निर्मित की गई है। इन गुफाओं में एक गुफा मौर्यकालीन कलाकृतियाँ मिलती है तो वहीं दूसरी गुफा के प्रवेश द्वार पर गुप्त साम्राज्य की भाषा और शिलालेख मिले हैं। इस गुफा के बारे में इतिहासकार बताते हैं कि गुफाओं का निर्माण ईसा पूर्व चौथी सदी में जैन मुनि ने किया था। इस गुफा के बाहर में भगवान बुद्ध की प्रतिमा और जैन कलाकृति मिली है। ऐसे में इसे हिंदू और जैन धर्म से जोड़कर देखा जाता है। हालांकि कई इतिहासकार इसे बौद्ध धर्म से भी जोड़कर देख रहे हैं। इतिहासकारों का कहना है कि मगध सम्राट बिंबिसार को सोना चांदी से बहुत लगाव था। वह बहुत कम उम्र में ही मगध की गद्दी पर बैठा था। बिंबिसार ने ही राजगृह की स्थापना की थी। कहा तो यह भी जाता है कि बिंबिसार के पास अकूत सोना था। कहा जाता है कि इस सोने को रखने के लिए बिंबिसार ने पर्वत की तलहटी में एक जुड़वा गुफा का निर्माण कराया था। कहा यह भी जाता है कि इस गुफा के दरवाजे खोलने का राज बिंबिसार ही जानता था। समय के साथ सत्ता का हस्तांतरण हुआ और बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु सत्ता पर काबिज हुआ। कहा जाता है कि सत्ता के लिए अजातशत्रु ने अपने पिता की जान ले ली थी, लेकिन दूसरी तरफ यह भी कहा जाता है कि उन्होंने सुसाइड कर लिया था। बिंबिसार के जान जाने के साथ ही इस गुफा का रहस्य भी दफन हो गया। राजगीर में इसी गुफा की कहानी Mahabharata से भी जुड़ी हुई है। कहा जाता है कि Jarasandha राजा बनने के बाद chakravarti बनने के लिए सौ राज्यों को पराजित करने निकला। Jarasandha ने अस्सी से अधिक राजाओं को हराकर उनकी संपत्ति पर अपना कब्जा जमा लिया। कहा जाता है कि इस जीती हुई संपत्ति को Vibhargiri पर्वत की तलहटी में गुफा बनाकर छिपा दिया था। Jarasandha के chakravarti बनने के क्रम में Pandavas ने Jarasandha से युद्ध के लिए आमंत्रित किया। राजगृह में Jarasandha का भीम से तेरह दिनों तक युद्ध चला। इस युद्ध में Jarasandha की जान चली गई। Jarasandha की मौत के साथ ही इस गुफे का खजाना भी दफन हो गया। इस गुफे को खोलने के लिए अंग्रेजों ने खूब कोशिश की। अंग्रेजों ने तोपों और गोले से इस गुफा के दरवाजे को खोलने का कोशिश की, लेकिन इसकी सारी कोशिश नाकाम रही। अंग्रेजों के जाने के बाद भी इसे खोलने की कोशिश होती रही, लेकिन वह भी नाकाम रही। बता दें कि गुफा की दीवार पर कुछ गुप्त शिलालेख भी हैं जिन्हें अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। इस शिलालेख को लेकर स्थानीय लोग कहते हैं कि जो इस लेख को पढ़ लेगा वह खजाने तक पहुंच सकता है। तो ये थी बिहार में रहस्यमयी गुफा की कहानी जो कि राजगीर में स्थित है और इसे सोन भंडार के रूप में जाना जाता है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।